Hello everyone, this is a question from a letter to God. Why does the postmaster send money, मतलब पैसे भेजना, टू Lencho. तो postmaster Lencho को पैसे क्यों भेजता है? Why does he sign the letter, वह पत्र पर हस्ताक्षर क्यों करता है? Why does he sign the letter God, वह भगवान पत्र पर हस्ताक्षर क्यों करता है? Postmaster was moved by, moved by मतलब प्रभावित होना, by Lencho's strong faith in God. Lencho के ईश्वर में दृढ़ आस्था थी, इससे postmaster जो है प्रभावित था। postmaster Lencho की ईश्वर में दृढ़ आस्था से प्रभावित हुए। सो ही डिसाइडेड, इसलिए उसने निर्णय लिया, to send money to Lencho, उसने Lencho को पैसा भेजने का, इसलिए उसने Lencho को पैसे भेजने का निर्णय लिया। Moreover the postmaster did not want to disillusion him और shake his trust in God. Disillusion का मतलब होता है निराश करना, सैक मतलब उसके आस्था को डिगाना नहीं चाहता था, उसका जो ईश्वर में विश्वास था। इसके अलावा postmaster उसका मोह भंग नहीं करना चाहता था चाहता था। So he signed the letter God, इसलिए उन्होंने उस पत्र पर हस्ताक्षर किए कि मतलब ये भगवान का लेटर है। It was a good ploy to convey message that God had himself written the letter. यह संदेश देने की ईश्वर से ने स्वयं पत्र लिखा था, मतलब यह एक अच्छा तरीका था postmaster का कि यह पत्र जो है ईश्वर के द्वारा लिखा गया है, इसलिए इस पत्र पर उन्होंने postmaster ने हस्ताक्षर कर दिए कि लगे कि ना ना ये भगवान के द्वारा ये पत्र लिखा गया। धन्यवाद।